गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। मैं awadeshkumar आप सभी का फिर से एक बार दोबारा अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो आज हम एक नए टॉपिक के साथ में आए हैं। जैसे आपने हमारा प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो उसमें हमने माउंटेन्स के बारे में बात की थी। तो आज हम इकॉनमी का जो मेन पोर्शन होता है बैंकिंग सिस्टम में Monetary policy कमेटी और जो उसके मेजर टूल्स हैं उसके बारे में हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार जो आरबीआई है, आरबीआई Monetary policy कमेटी के जो दौरा है वो कैसे कंट्रोल करता है inflation को, Monetary policy कमेटी ऐसे क्या प्रोविजंस लाती है, ऐसे क्या रूल बनाती है जिसके माध्यम से inflation टारगेट फिक्स होता है, जिसके कारण से महंगाई नहीं आती है मार्केट में। और वो, वो और जो Monetary policy कमेटी है आखिर कौन से ऐसे टूल्स को यूज़ करती है जिसके माध्यम से वो लिक्विडिटी को मार्केट में इनफ्लो करती है, आउटफ्लो करती है। ये सारे बातें हर एक पेपर में, चाहे आप कोई सा एग्ज़ाम देंगे, चाहे आप किसी भी इंडिया के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठेंगे, आपको हर पेपर में ऐसे क्वेश्चन, ये इस, इस सेक्टर से क्वेश्चन आने फिक्स हैं। हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड इससे क्वेश्चन आते हैं हंड्रेड परसेंट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर जो है Monetary policy कमेटी के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं होता है क्या Monetary policy कमेटी। सबसे इंपॉर्टेंट है जो Monetary policy कमेटी है, ये आरबीआई के जो गवर्नर होते हैं, आरबीआई के जो गवर्नर, अ, गवर्नर होते हैं उनके चेयरमैनशिप में बॉडी सेटअप किया जाता है अंडर Monetary policy एक्ट है। ठीक है, Monetary policy एक्ट के अंदर सेटअप किए जा, किए जाने के कारण इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम एक स्टैचुरी, स्टैचुरी बॉडी बोलेंगे। ठीक है ना। तो स्टैचुरी बॉडी वो होता है जिसको किसी एक्ट के माध्यम से सेटअप किया जाता है। और अगर इसका हम स्ट्रक्चर देखें इस समय कमेटी का, तो सिक्स मेंबर्स की बॉडी होती है। इसमें थ्री मेंबर्स आरबीआई होते हैं और तीन मेंबर्स इंडिपेंडेंट होते हैं जिसको कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इलेक्ट करती है। कैसे? सर्च कमेटी होता है, सर्च कमेटी के, अ, सर्च कमेटी के रिकमेंडेशन पर जो गवर्नमेंट होती है वो तीन इंडिपेंडेंट मेंबर को क्या है इलेक्ट करती है, जिनका टेन्योर फोर ईयर का होता है। ठीक है दोस्तों, जिनका टेन्योर फोर ईयर, फोर ईयर के लिए होता है। और अगर गवर्नमेंट चाहे तो उससे पहले भी उनको वहाँ से हटा सकती है। और तीन आरबीआई मेंबर में जो पहले होंगे, ठीक है, जो पहले होंगे वो आरबीआई के कौन होंगे, आरबीआई के गवर्नर होंगे पहले, सेकंड होंगे, अ, इसके, जो उसके जो, अ, वाइस गवर्नर होंगे, ठीक है, सेकंड हो जाएंगे वो, और थर्ड जो होंगे वो इसके एक ऑफिशियल होंगे, यानी कि एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे आरबीआई के। तीन मेंबर ये होते हैं। इनमें जो कोई भी डिसीज़न लिया जाता है तो वो वोट, वोट के द्वारा होता है। अब वोट में जो मेजोरिटी बेसिस होता है उसके ऊपर डिसीज़न लिया जाता है। अगर मान लीजिए सिक्स मेंबर हैं तो कोई भी वोट होगा वो फोर रेशियो टू का वोट लिया, डिसीज़न लिया जाएगा। अगर थ्री रेशियो थ्री का डिसीज़न लिया जाता है, यानी कि जो किसी भी, किसी भी चीज़ पर डिसीज़न अगर इक्वल हो जाता है तो उस कंडीशन में कास्टिंग वोट का जो राइट है गवर्नर को दिया जाता है।
तो यहाँ एक क्वेश्चन ये उठता है कि कास्टिंग वोट क्या होता है। कास्टिंग वोट उस वोट को कहते हैं जब जब किसी भी चीज़ के पक्ष में इक्वल वोट हो जाए। इक्वल वोट होने के बाद एक ऐसा मेंबर होता है जिसको कि राइट होता है कास्टिंग वोट का, तो वो अपना वोट देता है। तो जिसका जो वोट होता है वो जिस पक्ष में वोट देगा उस पक्ष को निर्णय को मान लिया जाएगा। इसे कास्टिंग वोट कहते हैं। कास्टिंग वोट है यानी कास्टिंग वोट ऐसा वोट होता है जो कि बैलेंस्ड वोट को जो है एक आउटकम में ट्रांसफॉर्म कर देता है, ठीक है। और Monetarypolicy को ऑपरेशन करने के लिए, काम करने के लिए मिनिमम चार मेंबर होना चाहिए। अगर चार मेंबर से कम होंगे तो Monetarypolicy जो है वो कमेटी जो है वो काम नहीं करती है। और इसका जो इसका हम अगर मेजर ऑब्जेक्टिव देखते हैं तो क्या है, इसका जो मेजर ऑब्जेक्टिव है वो है inflation, inflation को फिक्स करना। और अभी के टाइम में inflation जो Monetarypolicy कमेटी ने फिक्स किया है वो है फोर प्लस माइनस टू, यानी कि टू से लेकर सिक्स के बीच में जो inflation टारगेट को रखना है, इससे नीचे नहीं जाने देना है और इससे ज़्यादा भी नहीं जाने देना है। टू से कम नहीं और सिक्स से ज़्यादा नहीं जाने देना है। ये इसका मेनली इसका जो इसका यही काम होता है Monetarypolicy कमेटी का। आखिर inflation टारगेट कैसे फिक्स करती है, इंपॉर्टेंट ये है, कैसे फिक्स करती है। तो आरबीआई के एक्ट, आरबीआई एक्ट 1934 के सेक्शन, याद रखिएगा दोस्तों, सेक्शन 45 ZA, 45 ZA के पैरा वन के अकॉर्डिंग में इसमें लिखा है कि जो आरबीआई है वो गवर्नमेंट के साथ मिलकर inflation टारगेट को कंट्रोल करने के लिए काम करेगी। और अगर Monetarypolicy जो है अपने जो एम को जो इसमें जो एम मैंने इसमें टारगेट जो फिक्स किया था inflation को इतने इसने इतने कितने बीच में रखने का, अगर उसको प्राप्त नहीं कर पाती है, इसके लिए Monetarypolicy जिम्मेदार हो जिम्मेदार मानी जाती है। यानी कि inflation टारगेट के टारगेट को अचीव नहीं कर पाने पर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पूरी होती है Monetarypolicy के ऊपर होती है। और हर साल में ये पहले साल में पहले ये आ, मतलब मिनिमम जो है तीन मिनिमम चार महीने में बैठकें करती थी, ठीक है, सॉरी मिनिमम तीन महीने में बैठकें करती थी। अब ये साल में छः बार बैठक करेगी, यानी कि पर ईयर जो है जो ये Monetarypolicy है ये पर ईयर सिक्स मीटिंग करेगी, यानी हर दो महीने में करेगी। और अपनी जो ये बाई एंथली क्या बाई एनुअली ये रिपोर्ट जारी करती है, इंपॉर्टेंट है, क्या है, बाई एनुअली रिपोर्ट ये जारी करती है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और जिसमें कि वो किस प्रकार काम कर रही है, कौन कौन से सोर्स अपना रही है जिससे कि वो inflation टारगेट कंट्रोल करेगी उसके बारे में बताती है, और गवर्नमेंट कैसे काम कर रही है इसके बारे में भी ये बताती है अपने बाई एनुअली रिपोर्ट में जो है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। आगे चल देखते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में कि किस प्रकार जो है कौन कौन से मेजर मॉनेटरी टूल्स है जिसके द्वारा जो आरबीआई है, सॉरी Monetary policy कमेटी है, inflation को कंट्रोल करती है। तो पहला है कैश रिजर्व रेशियो, सेकंड है statutory liquid statutory liquidity ratio, third है reporate, फोर्थ है रिवर्स reporate, देन है मार्जिनल स्टैंडर्ड फैसिलिटी है, MSF है। हम इन दोनों को जॉइंटली क्या कहेंगे, इसको हम कह देंगे एल ए एफ कहेंगे, ठीक है दोस्तों। ये होता है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी होता है, जिसमें कि reporate और रिवर्स reporate आता है। और जो कैश रिजर्व रेशियो है, ये दो ये दो मेजर टूल्स हैं। क्या है, ये दो बहुत ही मेजर टूल्स जिसके माध्यम से जो आरबीआई, जो Monetary policy कमेटी है, ठीक है ना, वो inflation टारगेट को कंट्रोल करती है। MSF जो होता है, MSF को ये ये मतलब कह सकते हैं कि एक न्यू फैसिलिटी है, न्यू टूल है गवर्नमेंट के द्वारा जिसे अपनाया गया था, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो MSF में रिवर्स रेपो जो होता है, रिवर्स रेपो पर के प्लस वन परसेंट पर जो है लोन दिया जाता है। और जब ओवरनाइट ओवरनाइट बोरोइंग की, यानी कि हमें एक दिन के उधारी की हमें ज़रूरत होती है, एक दिन से लेकर तेरह दिन के बीच में हमें उधारी की ज़रूरत होती है, तो हम लोग MSF में जाते हैं। फिर हम यानी कि हम MSF के माध्यम से आरबीआई से क्या है, हम लोन लेते हैं। जो जो कस्टमर होता है, जैसे कमर्शियल बैंक हो गया, गवर्नमेंट हो गया, शेड्यूल कमर्शियल बैंक हो गए, ये सब इनसे लोन लेते हैं। अब एक एक करके हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि सबके बारे में। तो चलिए पहले हम देखते हैं कैश रिजर्व रेशियो के बारे में। पहले हम देखेंगे कि कैश रिजर्व रेशियो होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ हम लिखते हैं कैश रिजर्व रेशियो। पहला पॉइंट है टोटल एनडीटीएल का, ये ठीक है ना, टोटल एनडीटीएल यानी कि नेट डिमांड टाइम लायबिलिटीज़ का, टाइम लायबिलिटीज़ का। अगर अगर आरबीआई ने चार परसेंट अभी, अगर फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए आरबीआई ने चार परसेंट CRR घोषित किया है कि हर बैंक अपना चार परसेंट CRR क्या है टारगेट रखेगी, तो ये जो बैंक होते हैं अपने टोटल एनडीटीएल का जो चार परसेंट है वो क्या है आरबीआई के पास जमा करेगी। अब क्वेश्चन उठता है कि एनडीटीएल क्या होता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। जैसे ही मान लीजिए फॉर एग्जांपल के लिए बैंक के पास सौ रुपये है, बैंक के पास, और सौ रुपये वो लोन में यूज़ करेगी, यानी सौ रुपये सौ रुपये वो यहाँ ए से लेगी और ए से लेगी और बी को देगी, ठीक है ना। तो ऐसी जो क्या है ये लोन लेना और लोन देने में घुमाती है सौ रुपये। तो सौ रुपये में चार परसेंट कितना होगा, सौ में से कितना होगा, चार परसेंट सौ का, तो ये होगा चार रुपये होगा, ठीक है। तो चार रुपये है सौ में से जो है वो आरबीआई जो है, सॉरी जो बैंक्स होते हैं वो आरबीआई के पास जमा करती हैं और इस चार रुपये को वो लोन में यूज़ नहीं कर सकती है। लोन में क्या है, यूज़ नहीं कर सकते चार रुपये का, यानी कि वो अब जो कमर्शियल बैंक होते हैं, शेड्यूल कमर्शियल बैंक होते हैं, वो सिर्फ अब नाइन्टी सिक्स रुपये का ही लोन में इनफ्लो आउटफ्लो कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट एनडीटीएल क्या होता है, नेट डिमांड। इसमें दो चीज़ आ गया है ना, एक है नेट डिमांड प्लस में क्या है टाइम लाइबिलिटीज़, ठीक है ना, नेट डिमांड है टाइम लाइबिलिटीज़, दो चीज़ मिलके ये बनता है टोटल एनडीटीएल बनता है। जितना भी बैंक के पास पैसा होगा उसका, चाहे वो एक लाख हो एक करोड़ हो, कितना भी पैसा होगा उसका चार परसेंट वो आरबीआई को सबमिट कर देगी।
पहला पॉइंट ही समझ गए आप कि टोटल एनडीटीएल का जो है फोर परसेंट आरबीआई के पास, सिंपल कि आरबीआई के पास पैसा जमा करना होता है पहला। जो ये पैसा होता है नहीं, जो ये CRR होता है, इसका जो यूज़ है नो लैंड, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नो लैंड L E N D, यानी उधारी में इसका यूज़ नहीं किया जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, याद रखिएगा। और, और ये सब बैंक के लिए अप्लाई फॉर ऑल, ठीक है ना, एप्लीकेबल जो है एप्लीकेबल फॉर ऑल, जितने भी बैंक हैं इंडिया में, चाहे वो कमर्शियल बैंक हो, चाहे वो शेड्यूल कमर्शियल बैंक हो, और चाहे वो आ, क्या कहते हैं एन बी एफ सीज़ हों, चाहे वो RR बी हो, कोई भी बैंक हो, सब बैंक के ऊपर एप्लीकेबल होता है CRR जो है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर इसको कोई भी बैंक मेंटेन नहीं करते तो उसके ऊपर पेनल्टी आरबीआई लगा सकती है। पेनल्टी क्या है, पेनल्टी इम्पोज कर सकती है। समझ गए? अगर एक बार फटाफट देख लेते हैं। पहला पॉइंट है क्या, टोटल एनडीटीएल का, ठीक है, टोटल एनडीटीएल का फोर परसेंट कहाँ करेगी, आरबीआई के पास, आरबीआई के पास जमा कर देगी। सेकंड पॉइंट है आ, क्या कहते हैं, एप्लीकेबल अप्लाई फॉर ऑल, ठीक है ना, ये क्या एप्लीकेबल होगा सबके लिए, एप्लीकेबल। सेकंड पॉइंट देखिएगा, applicable for all. Third point क्या है, पेनल्टी इम्पोज किया जा सकता है, पेनल्टी इम्पोज किया जा सकता है। फोर पॉइंट है कि इसके बाद इस पर क्या है, नो लैंड यूज़, ठीक है ना, इसको क्या है, इसको अगर इसको अगर नो लैंड, इसको क्या नो लैंड में हम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि यूज़ नहीं किया जा सकता है, मतलब उधारी देने में इसका यूज़ नहीं किया जा सकता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। चार बहुत ही मेजर पॉइंट हैं जो कि हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में कैश रिजर्व रेशियो के बारे में। अगला हम इसमें देखते हैं अब SLR देखते हैं, यानी कि स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो बारे में देखते हैं वो क्या होता है। इसका पहला पॉइंट देखें तो ये भी टोटल एनडीटीएल का जो एनडीटीएल होता है बैंक के पास, उसके टोटल एनडीटीएल का फॉर एग्जांपल के लिए अगर आरबीआई ने अभी फिफ्टीन परसेंट SLR घोषित किया है तो, तो अपने जो जो एनडीटीएल है फॉर एग्जांपल के लिए सौ रुपये है बैंक के पास, तो पंद्रह परसेंट जो है खुद के पास उस CRR वाले में वो जमा करती थी आरबीआई के पास, यहाँ खुद के पास वो पैसा जमा करेगी। और ये जो पैसा जमा करेगी यहाँ पर जो बैंक है खुद के पास रखेगी, वो तीन फॉर्म में रख सकती है। वहाँ पे सिर्फ कैश के फॉर्म में था, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कैश, गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ जो होते हैं, जिस जो होता है ना गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, तीन फॉर्म में पैसे अपने पास रख सकती हैं। और ऐसा कहा जाता है कि इसका भी जो है पैसा जो उधारी में, इसको पैसा जो है लैंडिंग में यूज़ नहीं किया जाता है। लेकिन गवर्नमेंट सेक का, यानी जब हम एल के अकॉर्डिंग, जब हम रिवर्स reporate और reporate के अकॉर्डिंग हम लोन लेते हैं तो हम वहाँ पे क्या है गवर्नमेंट सिक्योरिटी को हम यूज़ कर सकते हैं SLR वाले को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें कुछ क्या है रीपेमेंट हमें यहाँ मिलता है, हमें इससे आउटकम मिलता है इसको जमा, इसको अपने पास रखने से। ऐसा कोई प्रोविज़न CRR में नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है।
तो SLR में पहला पॉइंट क्या था, टोटल एनडीटीएल का जितना भी होगा परसेंट फिक्स किया आरबीआई ने अपने पास, इंपॉर्टेंट है, अपने पास रखेगी। ये बहुत ही मतलब डिफरेंस है CRR और SLR के बीच में। तीन फॉर्म में रख सकती है, कैश में, कैश में, गोल्ड में और कैश में, गोल्ड में और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में अपने पास ये रख सकती है। उसके बाद क्या है, इसके ऊपर यहाँ भी इसे पेनल्टी लगाया जाएगा। अगर गवर्नमेंट, अगर आरबीआई नहीं रखेगी तो उसको पेनल्टी लगाए, अगर बैंक नहीं रखती है उसके ऊपर पेनल्टी लगाया जा सकता है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद याद रखिएगा। और थर्ड था हमारा क्या, reporate है, ठीक है। reporate है, बहुत ही सिंपल है reporate, कुछ हार्ड इसमें नहीं है। अगर आप समझ को समझाता हूँ reporate को, यानी मान लीजिए एक तरफ क्या है आरबीआई है, एक तरफ क्या है आरबीआई साइड है, सेकंड यहाँ पे क्या है बैंक है, सेकंड जो पक्ष है वो यहाँ पे क्या है बैंक, यहाँ पे बैंक है। ये बहुत ही इजी है, यानी बैंक, अगर बैंक को पैसे की ज़रूरत होती है तो वो आरबीआई के पास जाता है, आरबीआई के पास जाएगा और आर इसके बदले आरबीआई इसको पैसा तभी देगा जब ये कुछ कोलेटरल रखेगा। कोलेटरल हम कहते हैं तो कुछ गिरवी रखेगी जो है यहाँ पे बैंक जो है तो ये पैसे देगा। तो यहाँ पे जो बैंक है SLR वाले, जो हमने पीछे बात किया था, SLR वाले गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को, SLR वाले गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को आरबीआई के पास गिरवी रखता है, उसके एवज में आरबीआई इसको पैसे देती है। और जिस इंटरेस्ट रेट पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि जिस इंटरेस्ट रेट पर आरबीआई पैसे देगी बैंक को, उसी इंटरेस्ट रेट को reporate कहते हैं। और ये किस लिए होता है, ये शॉर्ट टर्म लोन के लिए होता है। इंपॉर्टेंट है क्या, शॉर्ट टर्म लोन के लिए, यानी आरबीआई जिस इंटरेस्ट रेट पर शॉर्ट टर्म के लिए बैंक को लोन देगी उसे हम रिवर्स, इसको हम reporate कहते हैं, इसको हम इसको हम रीपर्चेस रेट भी कहते हैं। तो इसको हम रीपर्चेस रेट क्यों कहते हैं, क्योंकि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी आर बैंक ने दिया था आरबीआई को, उसको दोबारा खरीद लेती है, उसको दोबारा खरीद लेती है जो बैंक होता है, इस कारण से उसको हम लोग रीपर्चेस कर लेते हैं दोबारा से, ठीक है, उसको हम दोबारा खरीद ले, खरीद लेते हैं, इस कारण से इसको हम लोग रीपर्चेस रेट भी कहते हैं, रिवर्स सॉरी reporate को। ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखते हैं हम लोग रिवर्स reporate क्या है। ये भी उल्टा हो गया, जैसे यहाँ मान लीजिए फिर से यहाँ पे आरबीआई है और यहाँ पे क्या है बैंक है, बैंक है। इस बार पैसे ज़रूरत है आरबीआई को तो वो बैंक के पास जाएगी और बैंक इसे जिस इंटरेस्ट रेट पर, देखिए बैंक इसे जिस इंटरेस्ट रेट पर लोन देगी उस इंटरेस्ट रेट को हम लोग रिवर्स reporate कहते हैं। ये भी क्या होता है, ये भी ध्यान रखिए, ये भी शॉर्ट टर्म के लिए होती, ये भी क्या है शॉर्ट टर्म के लिए होता है। बहुत ईजी है कि बैंक जिस इंटरेस्ट रेट पर आरबीआई को लोन देगी उसे हम लोग रिवर्स reporate कहेंगे, और आरबीआई जिस इंटरेस्ट रेट पर बैंक को लोन देगा उसे हम लोग reporate का नाम देते हैं। बहुत ईजी था। उसके बाद देखते हैं हम कि MSF क्या होता है। MSF भी बहुत इजी है। टोटल एनडीटीएल का जो बैंक है अपने टोटल एनडीडीएल का क्या है 0.75% क्या है उधारी ले सकती है। मान लीजिए कि अगर फॉर एग्जांपल के लिए कोई भी बैंक उसके पास टोटल एन डी टी एल सौ रुपये है, तो ये सौ plus zero point seven five percent क्या है, उतना जितना आएगा आउटकम उतना का क्या है ये लोन लेगी MSF से। MSF में क्या होता है, ओवरनाइट लोन होता है। क्या है, ओवर, आप ध्यान रखिएगा, ओवरनाइट लोन लिया जाता है। और जो ये लोन होगा ये reporate जि, जिस रेट पर, जिस जो, जो, जो अभी प्रेजेंट में reporate होगा उसका प्लस वन परसेंट चार्ज करती है आरबीआई जो बैंक को, ठीक है ना, वो चार्ज करती है। यानी reporate का प्लस वन परसेंट पर इसमें लोन मिलता है किसी भी बैंक को, इंपॉर्टेंट है ये। और इसमें और इस और इम्पोर्टेंट है कि इसमें लोन कौन ले सकता है, जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक होते हैं, शेड्यूल कमर्शियल बैंक होते हैं केवल वही लोन ले सकते हैं। क्या था reporate वाले में कि कोई भी इसमें सारे क्लाइंट एलिजिबल थे, इसमें सिर्फ जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक वाले में जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक होते हैं वो ही सिर्फ लोन लेंगे इसमें, और इसके अलावा कोई लोन नहीं ले सकता है। अब इम्पोर्टेंट है कि कौन कौन से बैंक को हमें शेड्यूल कमर्शियल बैंक कहेंगे, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस है, आरबीआई एक्ट, आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस के सेकेंड शेड्यूल में क्या है कि सेकेंड सेकेंड शेड्यूल में जिस बैंक का जिक्र किया गया है वो सारे बैंक क्या है, शेड्यूल कमर्शियल बैंक कहलाते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। MSF ये हो गया। पहला पॉइंट MSF में क्या था, टोटल एनडीटीएल का वो zero point seven five percent क्या है लोन ले सकते हैं, मतलब कि जितना सौ सौ रुपये इसके पास उसमें zero point seven five percent का वो लोन ले सकते हैं, पहला। सेकंड इसमें क्या है, इसमें ओवरनाइट बोरोइंग होता है, ये भी शॉर्ट टर्म है, ओवरनाइट बोरोइंग होता है, reporate से प्लस वन परसेंट पर इंटरेस्ट रेट पर लोन मिलता है। सिर्फ शेड्यूल कमर्शियल बैंक ही इससे लोन ले सकती है। और MSF लेने के लिए जो कोई भी कमर्शियल बैंक है, कोई भी बैंक है, वो SLR का इम्पोर्टेंट है, वो SLR का जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है उसको यूज़ नहीं, उसको जो है वो यूज़ नहीं कर सकती है। ये कुछ मेजर फीचर्स थे सबके, जो कि इनसे हर पेपर में क्वेश्चन बनता है, CRR से, SLR से, MSF से, रिवर्स reporate से और reporate से। इसके अलावा कुछ और भी टर्म्स होते हैं, जैसे कि देखते हैं BANK RATE क्या होता है, यानी कि सिंपल है BANK RATE में फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए इसमें क्या है, इसमें लॉन्ग टर्म यानी कमर्शियल बैंक किसी भी बैंक को, ठीक है ना, किसी भी बैंक को जब आरबीआई जो है, आरबीआई जो है किसी भी, देखिए इसमें भी वही सेम फंडा है, आरबीआई किसी भी बैंक को जब लॉन्ग टर्म के लोन देती है, जिस इंटरेस्ट रेट पर लोन देती है उसे हम लोग BANK RATE का नाम देते हैं। खत्म हो गया, सिंपल है। सब में खाली लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म जो पॉइंट है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, और कौन किसको किस कंडीशन में लोन दे रहा है वो इंपॉर्टेंट होता है। तो BANK RATE में आरबीआई बैंक को लॉन्ग टर्म की लोन देती है और जिस इंटरेस्ट रेट पर लोन देती है उसे हम लोग बैंक, उसे हम लोग BANK RATE का नाम देते हैं। इसमें एक और टर्म, एक और टर्म आता है, वो है, इसको एक, इसको हम कहते हैं ओवरनाइट बोरिंग एक होता है, overnight borrowing, over overnight ओवरनाइट बोरोइंग का नाम उसे हम लोग देते हैं। वो होता क्या है देखिए, समझते हैं ओवरनाइट बोरोइंग को, जिसको हम इसका जो टर्मिनोलॉजी इसका आता है बैंकिंग सिस्टम में, उसे हम कहते हैं कॉल नाइट मनी कहते हैं, ठीक है ना, कॉल नाइट मनी का हम इसे नाम देते हैं। ये बेसिकली टर्म यूज़ किया जाता है। कॉल नाइट मनी को हम लोग, कॉल नाइट मनी को हम लोग ओवरनाइट बोरिंग भी कहते हैं, जिसमें कि सिर्फ एक रात के लिए लोन लिया जाता है, ठीक है, एक रात के लिए लोन लिया जाता है। और जो reporate, reporate होगा उसी इंटरेस्ट रेट पर इसमें लोन दिया जाता है बैंक को, बैंक को, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट होता है, वन नाइट के लिए दिया जाता है। और जिस और जो लोन वन से थर्टीन, थर्टीन डेज़ के लिए लिया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं NOTICE MONEY कहते हैं, ठीक है दोस्तों। क्या कहेंगे उसको हम लोग, उसको हम लोग NOTICE MONEY का, उसको हम लोग क्या है, NOTICE MONEY का नाम देंगे। यानी कोई भी बैंक अगर आरबीआई से एक से लेकर तेरह दिन के, तेरह दिन तक के लिए लोन लेती है उसे हम लोग NOTICE MONEY कहेंगे। और वो फिफ्टीन से नाइन्टी, नाइन्टी दिन के लिए लोन लेती है उसको हम, उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम TERM MONEY का नाम देते हैं, ठीक है ना। NOTICE MONEY, उसको हम TERM MONEY का नाम देते हैं, ठीक है। सिंपल समझिए, इजी में, वन नाइट के लिए लोन लेगी वो तो क्या है, CALL MONEY MARKET, ठीक है, CALL MONEY MARKET कहलाएगा। अगर ये वन से थर्टीन दिन के लिए लोन, थर्टीन डेज के लिए लोन लेती है तो इसमें क्या कहलाएगा ये, तो ये कहलाता है हमारा NOTICE MONEY। क्या कहलाएगा, NOTICE MONEY, इंपॉर्टेंट है ये टर्म्स एग्जाम पूछे जाते हैं, इसे NOTICE MONEY कहते हैं। फिफ्टीन से नाइन्टी डेज के लिए जो लोन लिया जाता है उसको हम लोग TERM MONEY, उसको हम लोग TERM MONEY का नाम देते हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमेशा एग्जाम पूछी जाती हैं। तो हमारे पास लेक्चर था, हमने इसमें, हमने इसमें क्या क्या देखा, एक तो हमने Monetary policy कमेटी देख ली, पहला पॉइंट, और सेकंड हमने इसमें देखा जो मॉनेटरी tools हैं, tools कौन कौन से होते हैं, क्या हमने देखा cash reserve ratio, then SLR, SLR, reporate, reverse reporate, MSF। हमने कुछ एक्स्ट्रा भी देखा इसमें, हम लोग BANK RATE कह सकते हैं और CALL MONEY MARKET कह सकते हैं, TERM MONEY कह सकते हैं और NOTICE MONEY सब हमने इसमें देखा, ठीक है ना। और इसमें चीज़ और इम्पोर्टेंट है कि जो टूल्स होते हैं, जो मेनली मॉनेटरी tools होते हैं, उसको हम दो भाग बांटते हैं। देखा जाए तो एक होता है क्वालिटेटिव tools कहते हैं एक हम लोग को, एक कहते हैं, और एक को कहते हैं क्वांटिटेटिव tools, इसको हम एक का नाम दिया जाता है। दो होते हैं, ठीक है ना, क्वालिटी एंड क्वांटिटेटिव tools का नाम देते हैं। जो क्वालिटी जो इसमें होता है तो इसमें हम लोग CRR को रखते हैं, सब चीज़ें हैं, ठीक है ना। इसमें हम लोग रखते हैं डायरेक्ट एक्शन को, मॉरल जो होते हैं सुजेशन उसको रखते हैं, मतलब ये इनडायरेक्ट तरीके से हम लोग कंट्रोल करते हैं। इसमें क्या डायरेक्ट कंट्रोल हम करते हैं, डायरेक्ट बैंक को जो है, इसमें हम लोग मेनली इंडस्ट्रियल सेक्टर को हम लोग थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं।
और इसमें और इन सब के माध्यम से, इन सब टूल्स के माध्यम से क्या लिक्विडिटी को इनफ्लो, अगर हम SLR को और CRR या जितने भी टूल्स हैं उसको हम अगर बढ़ा देते हैं तो क्या है, मार्केट से लिक्विडिटी कम हो जाएगी, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये साइकिल होता है inflation कंट्रोल करने का। अगर हम जो मल्टी टूल्स है, SLR है, CRR है, रिवर्स reporate है, reporate है, इसको हम अगर हम बढ़ा देते हैं, इसको हम बढ़ा देंगे तो इसमें क्या जाएगा, मार्केट से पैसा निकल जाएगा, वो पैसा जाएगा बैंक, उसके पास आ जाएगा, इसके पास आरबीआई के पास आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको हम इंजेक्ट कर देते हैं मार्केट, इसको हम बढ़ा देते हैं तो क्या है, लिक्विडिटी यानी जो नकदी पैसा है वो मार्केट में खूब आ जाएगा। यानी SLR को बढ़ाकर कम करके ही जो मेनली गवर्नमेंट है, जो आरबीआई है, वो कंट्रोल करती है जो inflation को, इंपॉर्टेंट है। आप आए दिन न्यूज़पेपर में देखते होंगे कि <coughs> सॉरी कि बैंक ने रिवर्स reporate को वन बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया, टू बेसिस पॉइंट बढ़ा बढ़ा दिया, zero point five seven five percent बढ़ा दिया। बेसिस पॉइंट में मेनली क्या होता है, बीपीएस में एक बेसिस पॉइंट में सौ होता है, सौ रुपये होते हैं, ठीक है ना। जैसे कि कहते हैं कि कि zero point seven five percent कम कर दिया तो कितना आ जाएगा बेसिस पॉइंट हमारा इसमें, तो zero point seven five percent basis को कम कर देते हैं, बेसिस पॉइंट को यहाँ पर जो है कभी वन परसेंट कम कर देते हैं। तो इन सब के माध्यम से क्या लिक्विडिटी को आउटफ्लो होता है, इनफ्लो होता है, इससे क्या महंगाई नियंत्रित रहती है। ये सबसे मेजर टूल्स है महंगाई नियंत्रित करने का। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अब हम next to to the point series में हम एक नई वीडियो लेके उपस्थित होंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद पसंद आता है तो लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी प्रकार के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि डायरेक्टली एग्ज़ाम से डायरेक्टली एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उस सब, उस सब टॉपिक्स को मैं लेके आते रहूँगा बीच बीच में, और आप इसको देखते रहिए। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।